ब्रेस्ट कैंसर का इलाज पूरा होने पर या इलाज के दौरान इन बातों पर ध्यान देने से पेशन्ट अपना ख्याल अच्छी तरह रख सकते हैं ट्रीट्मेंट के बाद हाथ और बहा में आने वाली सूजन को कहते हैं लिंफेडीमा इसे कम करने के लिए या सूजन ना हो कुछ अलग तरह की एक्ससाइजिस होती हैं जो डॉक्टर या फिजियो थेरेपिस से जान सकते हैं कुछ पेशन्स में एक्ससाइज के साथ कंप्रेशन बैंडेज भी लगाया जाता हैं याद रखने वाली बात ये है कि जिस तरफ सरजरी मतलब ऑपरेशन हुआ है उस हाथ में लाइफ में कभी भी इंजेक्शन नहीं लगवाना हैं और किसी भी तरह की छोटी बड़ी चोट लगने नहीं देना है इलाज के बाद हाथों या पैरों में छुंजुनी कंधी में दर्द या घुमाने में दिक्कत के लिए फिजियो थेरपी से फाइदा होता है इसके लिए डॉक्टर की एडवाईस लेना जरूरी है क्योंकि कुछ पेशन्ट में दवाई लेने से भी आराम हो सकता है ब्रेस्ट की सरजरी के बाद ब्रेस्ट सपोर्ट, पैडिंग या स्पेशल सपोर्ट वाली ब्रा का यूज़ करना पेशन्ट की फिजिकल और मेंटल हेल्थ के लिए बहुत जरूरी है किस पेशन्ट के लिए क्या ठीक रहेगा ये डॉक्टर से जान दीजिए ब्रेस्ट पर दिया हुआ रेडियेशन फेफडों तक पहुच कर नुकसान कर सकता है जिससे सास पुलने की परिशानी हो सकती है इस नुकसान का असर कम करने के लिए श्वास मतलब ब्रीधिंग एकसाइजिस की जा सकती है जैसे स्पाइरोमीटर से या फिर प्रानायाम इससे बचने के लिए फिजियोथेरपी या योगा रेगिलरली करने की सला दी जाती है इलाज पूरा होने के बाद भी कुछ पेशन्स को कमजोरी और ठकान रह सकती है इसे दूर करने के लिए पेशन्स अपने खाने में सभी वाइटमिन्स प्रोटीन्स और कार्गोहाइड सही मात्रा मतलब करेक्ट क्वांटिटी में लिंक ट्रीटमेंट लेते हुए और पूरा होने के बाद पेशन्स की प्रॉपर डाइट के लिए हमारा ये विडियो जरूर देखिए खाने के साथ साथ पेशन्स डेली लाइफ में कुछ एनरजी कॉंजर्वेशन टेखनीक्स यूज कर सकते हैं इन टेकनीक्स से हर काम कम शक्ति खर्च करके किया जा सकता है इसके अलावा स्ट्रेंथ ट्रेनिंग एक्सिसाइज से भी ताकत बढ़ती है कैंसर की बुमारी की बजह से होने वाले स्ट्रेस को दूर करके नई लाइफ चुरू करना कितना इंपोर्टन्ट है ये पेशन्ट और उसकी फैमली समच सकते हैं दूसरे कैंसर सर्वाइवर्स से मिलकर अपने एक्सपिरियंसेज शेर करने से और एक दूसरे की मदद करने से मन हलका होता है रीसर्च स्टाडीस के हिसाब से कोई भी कला जैसे ड्रॉइंग, पेंटिंग, म्यूजिक, क्रियेटिव राइटिंग, ड्रामा, डांस वगेरा करने से मानसिक तनाव मतलब स्ट्रेस कम होता है इसे कहते हैं आर्ट थेरपी, चाहे तो पेशिंट्स साइक्याट्रिस की मदद से कोगनिटिव बिहेविरल थेरपी भी ले सकते हैं जो विचार और व्यभभार को सकारात्मक हमलब पॉजिटिव बनाने की एक टेकनीक है कैंसर सर्वाइवर्स या पेशिंट्स खुद से प्यार करें और खुद के बारे में अच्छी सोच रखें स्ट्रेस कम करके अपनी लाइफ को बदलने के लिए मेडिटेशन से हुने वाले जितने फाइदे गिनाएं वो कम है याद रखिए खुशी और ग्राटिट्यूड मतलब क्रोतग्यता के विचार सब कुछ बदल सकते हैं पेशिंट्स के लिए स्ट्रेस रेडक्शन पर अलग से बने हमारे वीडियो की लिंक स्क्रीन पर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हैं इसे जरूर देखिए